कच्चा चिठा में आज बात सबसे पहले करेंगे बेलारूस से आई एक ऐसी खबर की जिसने एक 30 शक्ती शाली देशों में तेहल का मचा दिया एमर्जंसी मेटिंग तक शुरू हो गई वजह है 30 सेकिंड का एक वीडियो इस वीडियो में दरसल बेलारूस ने अपने देश में मौझूद परमाणू बॉम का बटन दिखा दिया है 30 सेकिंड के इस वीडियो में दुनिया में संसानी मचा रखी है सिर्फ 30 सेकिंड के इस वीडियो में दुनिया को तीसरे विश्युद की जहलक्यों दिख रही है इस एक वीडियो से 30 देशों में एक साथ क्यों एमर्जेंसी सारन बच उठा है सबसे पहले इस वीडियो को देख लीचे इस वीडियो में रेकॉर्ड हुई आवाज को सुननी चे ऺडिभ में उसा आवडियों एक दो को एकर आवैर्व रचार इवडियों इस दो क्वारने वार्व respond को स वीडियोले कैन वे इसमें एक तरफ बेलारूस के राश्टरपती ओलेक्जेंडर लोकाशेंको है, दूसरी होर बेलारूस के राश्टरपती अपने राश्टरपती को परमाणू वम की एक रेप्लिका भेज कर रहे हैं. बेलारूस के रक्षा मंतरी का कहना है कि यह उन्हीं सव्चाज में सोवेत संका बनाया गया पहला प्रदिक अपरमाणू पाम का मडल है. जरी कि नब राली है। संसाह प्रादी है जाजित अझारी जा רीण कंसा है ए Git我 है प्रेम beginning टैसyttелю ए भृज कहने ए ताल प्रिवय दो कि व्वां बने एन्ड़ करे चार, जांक कांए कर पने है.. पर सग्वासवान तक तोच्न पूरी दुनिया को बता है कि रूस ने अपने पर्माणों बमों को बेलारूस को फेट कर दिया है बेलारूस के साथ साथ रूस के राश्टरपती व्लादे में पोते ने इसकी पुश्टी कर चुके है कि पर्माणों बमों की पहली खेप बेलारूस पहुँच गई है और अब बेलारूस के रख्षमंत्री वेक्टर स्वेलिन ने उस पर्माणों बम क係 मॉडल को लोकाशनकों को बेकष कर दुनिया के सामने नियोक्लियर पिक्शर पेश की है साथ ही साथ बेलारूस से खार खाये देशों को विना कुछ कहे बहुत भी बड़ी जेतावनी देदी है आगे बढ़ने से पहले लोकाशेंको और वेक्टर स्वानिन के बीच इस मौके पर क्या बागशे थोई इसे सुनने जा व्रहें नी दुमयों स्वालिज्म जानिमाइमसे इलि उश उच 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 रादूएंसा पवदू यादर्न वारूज़ इट प्रस्ट सिम्वालिक्स्के इस वीडियो के सामने आने के बाद दुनिया में बढ़ गया है पर्मानों फीवर नैटो कैम्प्स में फैल गया है न्यूक्लियर फियर सवाल है क्या बेलारूस और रूस ने ले लिया है सबसे बड़ा रिस क्या तीजरे विश युद्ध को कर दिया है फिक्स इस वीडियो को देख पेंटागन हुआ परिशान ब्रिटन हुआ है रान नैटो देशों में खल बली दुनिया पर्मानों युद्ध के खौफ से डरी क्योंकि अब मुश्किल है लुकाशेंक को और पोतिन को मनाना बन गया है नया ठिकाना शुरुग होआ पर्माड़ों बम को लगाना विलारूस पहुच गया एटमभा पर्माड़ों बम के नए सेंटर से नैटो हुआ ब्रिटन का मिट सकता है नामों निशां रूस ने बेलारूस में पहले अपना पर्माणू हत्यार तैनात किया और अब वैगनर आर्मी के वहां पहुँशने के बाद से पर्माणू हत्यारों के इस्तिमाल का खत्रा बढ़ सकता है क्योंकि पश्यमी मीडिया ने दावा किया है कि बेलारूस में पर्माणू ठिकानों के बास वैकनर के 8000 लड़ा के पहले से टैनात है सवाल ये है कि क्या फुतिल के बाद अब बेलारूस के राश्रपती और अग्मेंदर दुकाशेंग को वैकनर के लड़ाकों को अपने दुश्मनों के खिलाफ उतारने बाले हैं क्योंकि बेलारूस में एक तरफ पर्माणू ठिकाने तैयार हो गया है वहीं अब वैकनर दुप के कैंप बन रहे हैं और जो पूर कसर बाकी थी वो फुदिल के पर्माणू हथियारों वाले बायां से पूरा हो जाता है प्रफ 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 बेलारूस में भी अपने बाले हैं किया महीनों से पर्माणू हथियारों की धमकी देते आ रहे प्रफ प्रमाणू हथियारों के सबसे बड़े जखीरे के साथ की ओरी पूर में खुद बैखा है वहीं योक्रेन के द्रफ में काला सागर में भी प्रमाणू बंडूब ईया थे और उसके उत्तर पश्टिम में पोलन के पास रूस के कलेनिन राथ में भी परमाणू हत्यार मौचूद है 1991 में सोवियत संग के बतन के बाद ऐसा पहली बार हुआ है रूस का परमाणू बम रूस से बाहर पहुँच चुका है ऐसा पहली बार है जब दुनिया भर में सबसे अधिक परमाणू बम रखने वाले देश ने अपने बॉर्डर के बाहर परमाणू हत्यारों की तैनाती की है बेलारूस में रूस की मिसाईले तनी हुई है बेलारूस में रूस के लड़ा को विमान गरज रहे है बेलारूस में रूस के टैंक दोड रहे है बेलारूस में रूस के सैनिक मूर्चा बना कर रखे हुए बेलारूस में रूसी मिसाईलों की तैनाती से नेटों में पहले से ही खलबली मची थी अब बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यार भी फिट हो गए रूस बेलारूस की सेना को इसकंदर बलिस्टिक मिसाइल की ट्रेनिंग दे चुका है इस ट्रेनिंग का मतलब है कि बेलारूस की सेनी कब पुतिन की पर्माणू मिसाइल को फायर करना सीब गए है और अब रूस का पर्माणू बम ही बेलारूस पहुच गया है अब ऐसे में औरर कुंतिन का होगा, या फिर बेलारूस के राश्टपदी अलक्संदर लुकाशेंको का? ये बड़ा सवाल है, लेकिन अगर मैसाईल बेलारूस में है, तो इस पर लुकाशेंको के औरर से कौन इंकार करेगा? बेलारूस में रूस के परमाणू हत्यारों की तैनाती का सबसे अधिब खत्रा योक्रेन की राजधानी कीव को है क्योंकि बेलारूस योक्रेन का पडोसी देश है और उसके बॉल्टर से कीव ज्यादा दूर नहीं है दोनों के बीच फाजला 90 किलोमीटर गया सबस का ही है बेलारूस में परमाणू हत्यारों को उतार कर कुतिन की तैयारी योक्रेन को दो देशाओं में घेरने की है रूस खुद योक्रेन का पडूसी है इसी वज़े से पिछले साल रूस की सेना योक्रेन के उत्तर में बेलारूस से ही घुसी थी रूस के साथ-साथ बेलारूस में भी परमाणू हतियारों का अड़ा बन जाने से उपरेन के साथ-साथ नैटो के भी होस्च उड़े हुए है, क्योंकि इससे नैटो भी पुतिन के परमाणू बमों के डिरेक्ट वेडार पर आ गया है. इसकी वज़ा ये है कि बेलारूस, पोले, लिथुआनिया और लाफिया जैसे देशों का भी पडूसी है बेलारूस इनसे 1250 किलोमेटर लंबा बॉर्डर साझा करता है और पोले, लिथुआनिया और लाफिया नैटू के सदस्य है बेलारूस की अपने इन तीनों पडूसियों से रत्ती भर भी नहीं बनती अब तक वो अपने दुश्वनों को बस धमकाता रहता था लेकिन अब उसे रूस के परमाडू बमों की ताकत मिल गई है और पेलरूस के परमार बम भी पोच्चके को उसक्ट नसका है कि अधो ही जाए अभर को सब्सक्राइँ, आख करों का अभर की आपक टूह कि एप पर नस कर वन के लिए इस दो कम सब्सक्राइब मेंगा नहीं कर दो का रिवाई का समय आ गया है। ऐसी में अगर नैटो ने बेला रूस के खिलाब युद्ध छेरा तो रूस भी उसमें फूर पड़ेगा और रूस के युद्ध में शामिल होने के बाद विश्व युद्ध का होना तै